लेटेस्ट रियूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले अक्सर देखा जाता है कि खेतों के आसपास कुछ जानवरों के बिल या फिर गड़े नजर आते हैं दिखने में यह बिल खरगोश तथा सांपों के होते हैं या फिर चूहों के होते हैं लेकिन इन दिनों सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी तस्वीरें वायल हो रही है जो आपके अस्चरे में डाल सकती है दरसल इंग्लेंड के रहने वाले फोटोग्राफर माइकल स्कॉट हमेशा की तरहें तस्वीरें खींचने के लिए घूमने निकले तो उनकी नजर एक खेत में मौजूद छोटे चोटे गड़ों पर पढ़ी पहले वो भी उसको खरगोश का बिल ही समझते रहे लेकिन बाद में उनके सामने जोसत आया वो होशुडा देने वाली निकली माइकल जिस गड़ें को मामूली समझ रहे थे वो असल में एक गुफा निकली मीडिया रिपोर्ट की माने तो यह गुफा कई समय से इस खेत में दभी यू हुई थी जिसे इस माइकल ने खोज निकाला इस गुफा को जब और भी करीब से देखा गया तो उसके अंदर के चैंबर अब भी सही सलामत थे चैंबर काफी अच्छी हालत में थे नाइट स्टेम पलर एक क्रिश्चियन मिलिटरी गुरब का था सन 1129 से 1312 के बीच नाइट स्टेम पलर एक टिव था इस गुफा का इस्तिमाल भी सीक्रेट मीटिंग्स के लिए किया जाता था